नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद ठाकुर और आप देख रहे हैं smart product cafe YouTube channel. दोस्तों, यदि आप अपने लिए एक बेस्ट ओवन लेना चाहते हैं और कंफ्यूज हैं कि आपको OTG oven लेना चाहिए या फिर convection microwave oven लेना चाहिए, तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ओवन कितने टाइप्स के होते हैं और ये कैसे काम करते हैं, OTG oven और convection microwave oven में मेनली क्या-क्या डिफरेंस होता है और किन लोगों को OTG oven लेना चाहिए और किन लोगों को convection microwave oven लेना चाहिए, ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके और आप अपने लिए अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से एक बेस्ट ओवन सेलेक्ट कर सकें। लेकिन यदि चैनल पर नए हैं और मुझको पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि ओवन कितने टाइप के होते हैं। तो मार्केट में मेनली आपको टू टाइप के ओवन मिल जाते हैं। नंबर वन OTG oven और number two microwave oven. Microwave oven को फर्दर क्लासीफाइड किया जाता है थ्री टाइप्स में, solo microwave oven, grill microwave oven और convection microwave oven. इन तीनों ही टाइप के microwave ओवन में convection microwave oven सबसे बेस्ट होते हैं और ये क्यों होते हैं इसको मैं आपको वीडियो में आगे एक्सप्लेन करूंगा। आइए सबसे पहले बात करते हैं कि इन ओवन की वर्किंग में क्या डिफरेंस होता है। और सबसे पहले बात करते हैं OTG oven के बारे में। दोस्तों, OTG oven की फुल फॉर्म होती है ओवन, टोस्टर और ग्रिलर। इनके अंदर एक चैम्बर होता है जिसके टॉप में और बॉटम में हीटिंग कॉइल लगी होती हैं, जिनकी हेल्प से आपका फूड आइटम चारों साइड से अच्छे से सिक जाता है। आज के समय में आपको OTG oven में कन्वेक्शन का फीचर भी मिल जाता है, जिसमें ओवन के अंदर एक फैन लगा होता है जो हीटिंग कॉइल से हीट हुई हॉट एयर को पूरे चैम्बर में अच्छे से सर्कुलेट करता है, जिसकी वजह से आप अच्छी क्वालिटी की बेकिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप बेकिंग करने के लिए या फिर केक बनाने के लिए ओवन लेना चाहते हैं तो आप इस बात का ध्यान रखें कि आपके ओवन में कन्वेक्शन का फीचर ज़रूर हो। यूजेस की बात करें तो OTG oven को आप रोस्टिंग, टोस्टिंग, ग्रिलिंग और बेकिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं और बेकिंग केक्स, कुकीज़, ब्रेड और अदर बेक्ड फूड आइटम बना सकते हैं। इनके एडवांटेज की बात करें तो OTG oven affordable price पर आते हैं और यदि आप कुकिंग अच्छे से जानते हैं और फूड के साथ एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं तो ऐसी कंडीशन में OTG oven आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। कमर्शियली भी OTG oven ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं। इनके नेगेटिव की बात करें तो इनके अंदर आपको सिंपल डिजाइन मिलता है और इनके अंदर आपको इंस्टा ऑटो कुक मेन्यू और ऑटो रीहीट का ऑप्शन भी नहीं मिलता, तो आप इस बात का ध्यान रखें।
दोस्तों, मैंने कुछ अपने recommended best OTG oven के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। यदि आप चाहें तो लिंक पर क्लिक करके उनको परचेज कर सकते हैं।
अब बात करते हैं microwave ओवन की। तो microwave oven mainly three types के होते हैं। Number one solo microwave oven.
दोस्तों, सोलो माइक्रोवेव ओवन की बात करें तो इनके अंदर एक मैग्नेट्रॉन लगा होता है जो चैम्बर के अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स छोड़ता है, जिसकी वजह से आपका फूड आइटम चारों साइड से अच्छे से पक जाता है। इन ओवन को आप ऑटो रीहीट, लिमिटेड कुकिंग और डिफ्रॉस्टिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। इनमें आप अपने खाने को गर्म कर सकते हैं, चाय बना सकते हैं, मैगी बना सकते हैं और पास्ता बना सकते हैं। दूसरे होते हैं grill microwave oven. Grill microwave oven में मैग्नेट्रॉन के साथ हीटिंग कॉइल लगी होती हैं, जिनकी हेल्प से आप रीहीटिंग और डिफ्रॉस्टिंग के साथ साथ ग्रिलिंग भी कर सकते हैं। यानी इन ओवन में आप ग्रिलिंग के सभी फूड आइटम बना सकते हैं, जैसे चिकन टिक्का, पनीर टिक्का और पिज़्ज़ा। और तीसरे होते हैं कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन, जिनके बारे में हम इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। दोस्तों, कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन में मैग्नेट्रॉन और हीटिंग कॉइल के साथ एक फ़ैन लगा होता है, जो मैग्नेट्रॉन और हीटिंग कॉइल की हीट को पूरे चैम्बर में अच्छे से सर्कुलेट करता है और आपके फूड आइटम को चारों साइड से अच्छे से सेक और पका देता है। यूजेस की बात करें तो इनकी हेल्प से आप रीहीटिंग, डिफ्रॉस्टिंग और ग्रिलिंग के साथ साथ बेकिंग, कुकिंग और रोस्टिंग जैसे सभी काम बड़ी ही आसानी से और बड़े ही कम समय में कर सकते हैं। एडवांटेज की बात करें तो इन ओवन में आपको premium design, touch panel, insta auto cook menu और सभी एडवांस फीचर देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों, कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन में OTG oven के मुकाबले food item six to seven time faster पक जाते हैं। यानी कुल मिलाकर कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन वो ओवन होते हैं जिनके अंदर आप लगभग हर टाइप की कुकिंग कर सकते हैं। इसीलिए आपको माइक्रोवेव ओवन में कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन ही लेना चाहिए। वहीं इनके नेगेटिव की बात करें तो ये स्लाइटली एक्सपेंसिव होते हैं compare to all other type of ovens.
दोस्तों, मैंने कुछ अपने recommended best convection microwave oven के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। यदि आप चाहें तो लिंक पर क्लिक करके उनको परचेज कर सकते हैं।
तो दोस्तों, अब आपको समझ में आ गया होगा कि OTG oven, solo microwave oven, grill microwave oven और कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन क्या होते हैं, ये कैसे काम करते हैं और आप इनको किन किन कामों के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब आता है सबसे इम्पोर्टेंट सवाल और ज़्यादातर सब्सक्राइबर मेरे से यही पूछते हैं कि सर OTG oven और कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन में मेनली क्या-क्या डिफरेंस होता है।
तो दोस्तों, ये डिफरेंसेस मैं आपको पहले ही एक्सप्लेन कर चुका हूँ। इनके अलावा जो डिफरेंसेस होते हैं, OTG oven में आप मेटल टेंसाइल यूज़ कर सकते हैं, लेकिन प्लास्टिक टेंसाइल का यूज़ नहीं कर सकते। वहीं कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन की बात करें तो ये डिपेंड करता है कि आप कौन सा मोड यूज़ कर रहे हैं। माइक्रोवेव मोड में आप मेटल के वेजल यूज़ नहीं कर सकते और ग्रिल और कन्वेक्शन मोड में आप प्लास्टिक के वेजल यूज़ नहीं कर सकते। इनके लिए अलग से वेजल आते हैं जो माइक्रोवेव अप्रूव्ड होते हैं। OTG oven में पावर कंजप्शन कम होता है, लेकिन इनमें फूड को कुक करने में समय ज़्यादा लगता है। वहीं माइक्रोवेव ओवन में पावर कंजप्शन ज़्यादा होता है, लेकिन इनमें फूड को कुक करने में समय कम लगता है। OTG oven में आपको 10 लीटर से 60 लीटर तक के साइज मिल जाते हैं। वहीं माइक्रोवेव ओवन में आपको 17 लीटर से 42 लीटर तक के साइज मिल जाते हैं।
वहीं कुछ अच्छे ब्रांड की बात करें तो उनको आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो ये मेन डिफरेंस होता है OTG और कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन में।
तो दोस्तों, ये मेन डिफरेंस होता है OTG oven और कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन में। अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट सवाल कि किन लोगों को OTG oven लेना चाहिए और किन लोगों को कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन लेना चाहिए। तो दोस्तों, यदि आपको अच्छे से कुकिंग आती है और आप फूड के साथ एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं और मेनली ओवन को बेकिंग, ग्रिलिंग और रोस्टिंग करने के लिए लेना चाहते हैं तो ऐसी कंडीशन में आपको OTG oven लेना चाहिए। वहीं यदि आपको बजट का इशू नहीं है और आप एक ऐसा ओवन लेना चाहते हैं जिसमें आपको प्रीमियम डिज़ाइन के साथ साथ इंस्टा ऑटो कुक मेनू के ऑप्शन मिल जाएं और जिसमें आप रोस्टिंग और बेकिंग के साथ साथ माइक्रोवेव कुकिंग का भी फ़ायदा उठा सकें, तो ऐसी कंडीशन में कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन आपके लिए बेस्ट ऑप्शन बन जाता है। वहीं साइज़ की बात करें तो 21 टू 25 लीटर का साइज़ स्मॉल साइज़ फैमिली के लिए, 25 टू 30 लीटर का साइज़ मीडियम साइज़ फैमिली के लिए और 30 टू 36 लीटर का साइज़ लार्ज साइज़ फैमिली के लिए सफिशेंट होता है। वहीं यदि आप ओवन को कमर्शियल यूज़ करना चाहते हैं तो आप 50 टू 60 लीटर का ओवन ले सकते हैं। तो दोस्तों, इस पूरी वीडियो को देखने के बाद अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से OTG oven आपको लेना चाहिए या फिर कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन आपको लेना चाहिए। आशा करता हूं अब आप अपने लिए एक बेस्ट ओवन सेलेक्ट कर सकेंगे। यदि अभी भी कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली इंटरेस्टिंग वीडियो में। जब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें। नमस्कार।